नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है एम डी टू रीडर PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, फाइनली जो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने आपका TGT English rest of Haryana और Mewat Cadre के लिए जो रिजल्ट जारी किया गया था, हालांकि जो स्क्रूटनी की डेट थी वो पहले ही आ गई थी, लेकिन अब आपका कंप्लीट जो इसमें शेड्यूल दे दिया। Notice to candidate for the post of TGT English rest of Haryana, advertisement नौ दो हज़ार पंद्रह, कैटेगरी नंबर एक। अब जो जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं डीवी के लिए, उन कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिया हुआ, रोल नंबर भी दिया हुआ, कैंडिडेट का नेम भी है, फादर नेम भी है, डेट ऑफ डीवी या स्क्रूटनी ऑफ Document वो भी दी हुई है, किस कमेटी के पास आपका है और कौन सी शिफ्ट में आपका है। और ये आपका जो डीवी होगा वो, अ, सेक्टर पाँच परेड ग्राउंड पंचकूला के अंदर फ्रेंड्स होगा। ठीक है, अभी मैं आपको पूरी लिस्ट ये दिखा देता हूँ। ये जो पीडीएफ फाइल आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी निकाल सकते हैं HSSC की, ये लगभग आपकी 95 पेजेस की फाइल है। TGT English ये रेस्ट ऑफ हरियाणा की है 95 पेज की, रेस्ट ऑफ हरियाणा की 95 पेजेस की है और Mewat Cadre की एक अलग पीडीएफ वो भी आपको दिखाऊंगा। बहुत सारे साथी इसमें qualification को लेकर भी पूछ रहे थे, एक दो कमेंट आया था तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सभी अपना टाइम देखें, डेट देखें, कमेटी देखें, शिफ्ट देखें, अपना रोल नंबर वगैरह सब देख सकते हैं। कुल मिलाकर उनतीस सौ चार कैंडिडेट को, कुल मिलाकर 2904 कैंडिडेट को जो है बुलाया है स्क्रूटनी के लिए। उसके बाद टू टाइम कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। All above short listed candidate shall appear for submission of document. There is no requirement of submission of scrutiny form. Scrutiny form आपको सबमिट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। Only checklist attached to be submitted along with copy of document. ये चेकलिस्ट आपको सबमिट करनी, कोई सेपरेट एडमिट कार्ड आपके लिए इशू नहीं होगा। और बहुत सारे साथी पूछ रहे थे, ठीक है, आपको ये प्रिंट करना है, इसमें इसमें आपको अपना नेम ऑफ कैंडिडेट डालना है, कैटेगरी डालनी है, रोल नंबर डालना है, qualification मैट्रिक में हिंदी या संस्कृत एक सब्जेक्ट होना चाहिए और टेन प्लस टू में या बीए में हो या एमए में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर बीए में पचास परसेंट मार्क्स हैं, इंग्लिश एंड इलेक्टिव सब्जेक्ट होना चाहिए, two year diploma elementary education वो भी एलिजिबल है। BA with at least fifty percent mark as well as in in English as an elective subject and one year bachelor in education BEd हो, बीए इंग्लिश के साथ बीएड हो और एसटेट तो मांग ही रहे हैं आपका certificate of having qualified Haryana teacher eligibility test STET या फिर state teacher eligibility test of respective subject for the post of post applied conducted by board of school education Haryana. इसके अलावा अगर आपके पास B A forty five percent के साथ है as well as fifty percent in English, overall forty five है लेकिन इंग्लिश में fifty percent as an elective subject and one year bachelor in education, तो भी आप जो है इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। सीनियर सेकेंडरी और equivalent with at least fifty percent marks and four year bachelor in elementary education. तो ये सारी qualification अगर आप एलिजिबल अठारह से बयालीस साल इसमें एज है, एक्सपीरियंस अप्लीकेबल वो भी लगाएं, reservation category any other document है वो भी लगा सकते हैं। दूसरा जो नोटिस आया है, जैसे मैंने आपको बताया Mewat Cadre के लिए है ये नोटिस, ये जो आपकी पीडीएफ फाइल है Mewat Cadre वाली, ये 41 पेजेस की फ़ाइल है। इसमें भी वही qualification है, वही आपको सारा सब कुछ करना है। फिर बता देता हूँ, डीवी के लिए किसी प्रकार से कोई एडमिट कार्ड नहीं आएंगे। ये चेकलिस्ट है, ये इसको प्रिंट आउट करना है और इसमें आपको अपनी डिटेल जो है डॉक्यूमेंट्स सबमिटेड येस नो सारी चीज़ें लगानी है और आपको जो है अपना डेट टाइम देखकर उस हिसाब से शिफ्ट देखकर कमेटी देखकर वहाँ पर डीवी के लिए आपको जाना है। तो फ्रेंड्स एक अपडेट थी जो आपको देनी थी आज की इस वीडियो में, फ़िलहाल इतना ही। Mewat जो कैडर है उसकी डीवी बाद में होगी, रेस्ट ऑफ हरियाणा की पहले होगी, ठीक है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।